हेलो दोस्तों, welcome back on my YouTube channel. दोस्तों आज हम यहाँ पे पढ़ने वाले हैं varn vyavastha kya hai. जी हाँ, वर्ण व्यवस्था के बारे में हम इस वीडियो के अंदर समझने वाले हैं। तो देखिए क्या होता है वर्ण व्यवस्था। तो वर्ण व्यवस्था जो है हिंदू समाज में समाज विभाजन का एक आधार है। कहने का मतलब ये है कि वर्ण व्यवस्था पहले ज़माने की बात करें, ठीक है, प्राचीन काल की, तो वर्ण व्यवस्था हिंदू समाज में समाज विभाजन का एक आधार है। समाज विभाजन का मतलब होता है समाज को बांटने का एक आधार माना गया है वर्ण व्यवस्था। अब वर्ण व्यवस्था में क्या होता है, देखिए सबसे पहले ये आपको ये ध्यान रखना है, वर्ण व्यवस्था में समाज को योग्यता और कर्म के आधार पर बांटा जाता है। किसके आधार पर बांटा जाता है? योग्यता और कर्म, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। वर्ण व्यवस्था का मतलब भी यही है, योग्यता और कर्म के आधार पर लोगों का बंटवारा, समाज का बंटवारा। जैसे मान के चलिए आपके घर में क्या है, कुछ लोग हैं, ठीक है, कुछ लोग क्या करते हैं, पढ़ाते हैं, तो उसको एक कैटेगरी में रख दिया, ठीक है, और कुछ लोग क्या करते हैं, काम करते हैं, तो उनको एक अलग कैटेगरी में रख दिया। तो कर्म के आधार पर लोगों को बांटना ही क्या है, वर्ण व्यवस्था थी, ठीक है। ये हिंदू समाज की एक व्यवस्था थी, क्लियर। तो वर्ण व्यवस्था का मतलब समझ में आ गया, योग्यता और कर्म के आधार पर लोगों को आपस में बांटा जाता है, ठीक है। अब क्या होता था, तो यहाँ पे वर्ण व्यवस्था के आधार पर हिंदू समाज को चार भागों में बांटा गया। कितने भागों में बांटा गया? चार भागों में बांटा गया। अब वो कौन-कौन से भाग थे? वो भाग थे आपका पहला था ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, तीसरा वैश्य और चौथा था शूद्र, ठीक है। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन भी बनता है कि वर्ण व्यवस्था के आधार पर समाज को कितने हिस्सों में बांटा गया है? तो वर्ण व्यवस्था के आधार पर समाज को चार भागों में बांटा गया, ठीक है। तो कौन-कौन सा है? तो जैसे कि मान के चलो जो लोग क्या है दूसरों को शिक्षा देते थे और विद्वान थे, उनको, उनको क्या नाम दिया गया? उनको ब्राह्मण बोलते थे, ठीक है, जो दूसरों को शिक्षा देते थे। और दूसरा क्या है, जो लोग अपने गांव या क्षेत्र की क्या करते, रक्षा करते थे, वो क्या कहलाए? क्षत्रिय कहलाए, ठीक है। और हम बात करते हैं तीसरे की, जो लोग व्यापार करते थे वो क्या, व्यवसायी यानी कि वैश्य लोग कहलाए, ठीक है। आप लोग इसमें वैश्य लिख लेना। और लास्ट है, जो लोग, जो लोगों की दैनिक ज़रूरतों के अनुसार वस्तुओं का क्या करते थे, निर्माण करते थे, या लोगों को क्या करते थे, सेवाएं देते थे, वो क्या कहलाए, शूद्र कहलाए। तो समझ में आ गया आपको क्या है वर्ण व्यवस्था। I hope आप लोग को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये छोटा सा वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।